खटाखट कराने वाले फटाफट हटने जा रहे हैं यूपी के असियो सीट पर लोग सभा सीट में फटाफट साफ हो जाएंगे ये जैसे जैसे मौसम की गर्मी चल रही है वैसे वैसे सुभासपा की छड़ी की गर्मी भी चल रही है ये कहना है सुभासपा के नेता अरुन र भाई अर्विंद राजभर गोसी से सुभा सपा के पृतियासी है। यूपी के बलिया के रसणा से है खबर जहां अर्विंद राजभर का डंका बज रहा है, कैबिनेट मंतरी ओं प्रकास राजभर के बेटे अरुन राजभर का बड़ा बयान सामने steeds है गोशी लोकसभा छेत्र में जनसंपर्क के दौरान मीडिया से बातचीत में राहुल गांधी और अख्लेश यादों के खटा-खट फटा-फट वाले बयान पर अनुर्राजभर ने पलटवार करते हुए बोला कि खटा-खट करने वाले फटा-फट हटेंगे यूपी के अस बच्चों की जोड़ी चलती थी लेकिन हमारे नितावं प्रकास राजभर इन दोनों बच्चों के चाचा है और यह चाचा गोशी लोकसभा छेत्र में खेल कर चुके हैं अनुर्राजभर ने कहा कि जैसे मौसम की गर्मी चल रही है वैसे ही सुबासपा के चुनाव चिन छ नहीं रुके आगे कहा कि इस चुनाव में निर्वाचन आयोग को भी पता चल जाएगा जब एक तारिक को छड़ी पर बोट पड़ेगा तो निर्वाचन आयोग का मसीन भी काम करना बंद कर देगा यहां पुर्वांचल में मोदी जी की लहर नहीं सुनामी चल रही है यह जो खटा खट कर रहे है न अभी फटा-फट फटेंगे यहां से अMartा फटेंगे असी लोग सभासीट में हे? पांचमें चरण का चुनाव संपन हो चुका चटमें और साथमें चरण में आते आते यह साफ हो जाएंगे फटा-फट साफ होंगे इसलिए कि मुझे ऐसा लग रहा है और मैं देख रहा हूं जनता के बीच में और आप सभी सम्मानित पत्रकार बंदू ग्राउंड जीरो पर प्रकास राजबर जी इन दोनों के चच्चा हैं और यहां गोशी लोग सवाच छेत्र में चच्चा पूरा खेल कर चुके हैं अब समाजवादी पार्टी के और ब्यस्पी के नेता आपस में लड़के डाक्टर अर्विंद राजबर को जिताने जा रहे हैं यूपी निउस